किस बात के लिए दिमाग लड़ा रहे हो? कोई मुश्किल आन पड़ी है? मुझे बताओ, मैं भगवान जी से प्रात्ना करके तुमारी सारी मुश्किल आसान करा देंगे. किस बात के लिए दिमाग लड़ा रहे हो? कोई मुश्किल आन पड़ी है? मुझे बताओ, मैं भगवान जी से प्रात्ना करके तुमारी सारी मुश्किल आसान करा दूगे. मुहबबत का मतलब इक्रार नहीं होता, सिर्फ किसी को देखना प्यार नहीं होता. मुहबबत का मतलब इक्रार नहीं होता, सिर्फ किसी को देखना प्यार नहीं होता. क्या आप दूसरों के इज़द करते हैं, क्या आप दूसरों के दर्द को समझते हैं, क्या आपने कभी अपनी पत्नी की भावनाओं को समझा है, क्या आप दूसरों के इज़द करते हैं, क्या आप दूसरों के दर्द को समझते हैं, क्या आपने कभी अपनी पत्नी की भावना कभी एक नाशची में और समेचीलिया? कभी कोई मर्द कूदा है आग में आपनी लगी? कोई करवाचाफ बना है इनके लिए? और जब दो इंसान एक ही दौर से गुजरते है, तो वो एक दूसरे को ज्यादा चितरा से समझ सकते हैं.. और जब दो इंसान एकी दौर से गुजरते हैं तो वो एक दूसरे को ज्यादा अच्छी तरा से समझ सकते हैं बेट जाओ बेट जाओ आराम से बेठो पेट की सासा है आपका लाक्स पड़ी थिन उस दिन बेट जाओ बेट जाओ आराम से बेठो पेट की सासा है आपका लाक्स पड़ी थिन उस दिन सिक्रेट और मैं यहां नहीं बिल्कुल नहीं मुझे यह सिक्रेट लाके कौन देगा सिक्रेट और मैं यहां नहीं बिल्कुल नहीं मुझे यह सिक्रेट लाके कौन देगा तुम्हारे पास जमीर नाम की कोई चीज है या उसे भी बेचकर वोट खरीद लिये है अगर तुम जैसे लोगों के हाथ में इस देश का भरुश आ जाए तो इसका इंजाम क्या होगा मालू है तुम्हारे पास जमीर नाम की कोई चीज है या उसे भी बेच कर वोट खरीद लिये है अगर तुम जैसे लोगों के हाथ में इस देश का भरुश आ जाए तो इसका इंजाम क्या होगा मालू है ये सुनकर क्या तुम खुश हो तो फिर मैं कैसे खुश हो सकती हो क्योंकि हाथ में पॉम-पॉम लेकि लडगों के लिए चिलाना मेरा स्टाइल नहीं है वो मेरे चिलाए, सीती बजाए, that's more my thing क्योंकि हाथ में पॉम-पॉम लेकि लडगों के लिए चिलाना मेरा स्टाइल नहीं है वो मेरे चिलाए, सीती बजाए, that's more my thing तुम मुझे क्या बदसूरत करोगे औरत का सिंगार उसकी सूरत नहीं उसका पती होता है तुम मुझे क्या बदसूरत करोगे औरत का सिंगार उसकी सूरत नहीं उसका पती होता है कहां से शुरू करूंगी तो मा पुरा मान जाएगी आजकी बात की तो आप लोग पुरा मान जाओगी तुम नहीं आते न तुम्हें रास्ते भर रेस्विस रहते चाहे जितनी बार बाई बोल दो, जाने से पहले एक आकरी बार मिलना जरूरी क्यों होता है नातिक बहुत अच्छा था, बहुत अच्छी तरह लिखा गया है सबने अक्टिंग भी बहुत अच्छी की लेकिन उसके अंदर की समस्या को एक गलत नजर्य से देखा गया है नात्यक बहुत अच्छा था बहुत अच्छी तरह लिखा गया है सबने एक्टिंग भी बहुत अच्छी की लेकिन उसके अंदर की समस्या को एक गलत नजर्य से देखा गया है झाल झाल